इस वक्त हम काशी हिंदू विश्वविद्यालय अर्थात Banaras Hindu University के ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं और इस वजह से आज आए हैं ताकि bhu के बारे में एक एक इंफॉर्मेशन बिल्कुल सटीक तरीके से आपको दी जा सके, क्योंकि जाहिर सी बात है कुछ ही दिन में रिजल्ट आ जाएगा cuet का और उसके बाद हर वो बच्चों को इस वीडियो की जरूरत होगी जो बच्चा bhu में किसी भी, अ, किसी न किसी Course के लिए Admission लेना चाहता है और bhu इसका ड्रीम यूनिवर्सिटी है। सो इसीलिए हम इस वेबसाइट पे आए हैं। लेकिन इस वेबसाइट से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो में आपको मैं क्या-क्या बताने वाला हूं। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं bhu यानी Banaras Hindu University के Eligibility Criteria के बारे में, प्लेसमेंट रिकॉर्ड के बारे में, लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स के बारे में, Admission Process के बारे में एंड लिस्ट ऑफ कोर्सेज के बारे में। यानी कि अगर आपको bhu में Admission लेना है तो आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, योग्यता क्या होनी चाहिए। अगर आप bhu में Admission लेना चाहते हैं तो पिछले साल का पैकेज क्या है, किन किन पैकेजों पे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, इसके अलावा कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे काउंसलिंग के समय bhu में Admission के लिए। इसके अलावा हम ये भी जानेंगे कि Admission Process क्या है, स्टार्टिंग से लास्ट तक हम क्या ऐसा करें जिससे हमें bhu में Admission लेने में कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि सबसे डिफिकल्ट Admission Process होता है, उसमें कोई भी बच्चा अगर फेल किया तो Admission रुक जाता है। तो इसलिए ये बहुत अच्छे से जानेंगे। और लास्ट में लिस्ट ऑफ कोर्सेज, कितने कितने Course हम इस यूनिवर्सिटी से कर सकते हैं, उसके लिए क्या-क्या Eligibility Criteria होनी चाहिए, सब कुछ जानेंगे। सो आइए यहां से अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मुन्ना जानते हैं कि bhu के लिए जो एलिजिबिलिटी है यानी योग्यता है वो क्या होनी चाहिए। तो आज के जमाने में सारे बच्चे जानते हैं कि पहले उसका अलग एग्जाम होता था, बट अब सिर्फ एक ऐसा सिंगल एग्जाम जो कि पूरे भारतवर्ष में होता है, cuet का एग्जाम अगर आपने दिया है तो आप bhu में Admission ले सकते हैं और bhu जैसे बहुत सारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में Admission ले सकते हैं। इतनी पॉपुलर एग्जाम है ये। लेकिन सिर्फ इस एग्जाम से काम नहीं चलेगा, इस एग्जाम से पहले आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए। ट्वेल्थ पास होने के बाद cuet का एग्जाम दीजिए और उसके बाद जो Course आप bhu से करना चाहते हैं, अलग-अलग Course बच्चे करना चाहते हैं, कोई बीए करना चाहता है, कोई बीबीए करना चाहता है, कोई बीटेक करना चाहता है, कोई बीएससी करना चाहता है, है ना। तो अलग-अलग कोर्सेज के लिए अलग-अलग Course के अकॉर्डिंग एलिजिबिलिटी भी होती है। सबसे पहली एलिजिबिलिटी तो यही है कि आप क्लास ट्वेल्थ पास होने चाहिए, cuet का एग्जाम देने चाहिए। और तीसरी चीज कि जो Course आप करना चाहते हैं उस Course के लिए अलग-अलग योग्यता है bhu में Admission लेने के लिए, जिसको हम अभी ऑफिशियल वेबसाइट पे चल के देखेंगे। सो ये क्लियर होता है यहां पे। उसके बाद हम बात करते हैं कि प्लेसमेंट रिकॉर्ड क्या है। तो देखिए स्टूडेंट, अगर bhu की बात करें ना तो एक बहुत फेमस यूनिवर्सिटी है। तो इसमें आप किसी भी टाइप का Course करते हैं, प्लेसमेंट बहुत अच्छा होता है। जैसे अगर हम पीजी की बात करें तो पीजी में पिछले साल एमबीए का हाईएस्ट पैकेज लगा था अड़तीस एलपीए सालाना का पैकेज है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना हाई अमाउंट है। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। एवरेज की बात करें तो एवरेज 11 के आसपास, 11 या 12 के आसपास एलपीए में एवरेज पैकेज लगा था। इसके अलावा यूजी प्रोग्राम्स की बात करें तो वहां पे एवरेज अगर पैकेज के देखें तो थ्री ईयर प्रोग्राम्स के लिए आठ एलपीए, फोर ईयर प्रोग्राम्स के लिए आठ एलपीए और फाइव ईयर प्रोग्राम्स के लिए पंद्रह एलपीए का पैकेज लगा था। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब आप किसी भी यूनिवर्सिटी के किसी भी कॉलेज में Admission लेते हैं ना, सो यही देख के लेते हैं कि उसका प्रीवियस प्लेसमेंट रिकॉर्ड क्या है। अगर रिकॉर्ड अच्छा है तो जाहिर सी बात है कि आपको भी प्लेसमेंट लेने में काफी आसानी होगी। आगे चलते हैं और अब बात करते हैं लिस्ट ऑफ कोर्सेज के बारे में कि अगर आपको सॉरी लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स के बारे में कि अगर आपको Admission लेना है, काउंसलिंग करानी है, रजिस्ट्रेशन कराना है, तो आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में जरूरी पता होनी चाहिए, क्योंकि एक डॉक्यूमेंट भी अगर नहीं रहा ना तो वो आपसे एप्लीकेशन लिखवाएंगे और हो सकता है, अगेन हो भी सकता है कि आपका Admission भी रोक दे। तो इसलिए ये डॉक्यूमेंट्स आप तैयार रखिएगा। सबसे पहला CUET का स्कोर कार्ड। अभी रिजल्ट आएगा ना तो आपको एक स्कोर कार्ड मिलेगा, उसकी फोटोकॉपी अपने पास रखिएगा जिसमें आपको नॉर्मलाइज्ड स्कोर दिया जाएगा और साथ ही साथ आपकी रैंक भी, परसेंटाइल भी उसमें रहेगी, हर एक चीज रहेगा। इसके अलावा एडमिट कार्ड संभाल के रखिएगा। बहुत सारे बच्चे चौधरी बनते हैं कि एग्जाम हो गया आप तो एडमिट कार्ड की क्या ही जरूरत, फेंक देते हैं। फेंकना नहीं है, हर एक डॉक्यूमेंट कीमती है, हर एक डॉक्यूमेंट Admission Process में लगेगा। So admit card and CUET का नॉर्मलाइज्ड स्कोर कार्ड ये आपके पास रहना चाहिए। दूसरा, टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट बच्चे आपके पास रहनी चाहिए। ये मार्कशीट आपको काफी जरूरी हेल्प करेगा। मार्कशीट रहेगी तभी मजा आएगा और तभी जाके Admission Process में दिक्कत नहीं होगी। कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आप S C, S T, OBC या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के स्टूडेंट हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट भी आपका लगेगा। इसके अलावा फोटो एंड सिग्नेचर भी आपका लगेगा। फोटो एंड सिग्नेचर, अपना पासपोर्ट साइज फोटो रखिएगा अपने पास। टीसी एंड माइग्रेशन, जो भी पिछला आपने आ, क्लास किया होगा वहां से टीसी और माइग्रेशन आपका जो है वो लगेगा। तो ये लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स थे जो आपको Admission Process में लगेंगे। उसके बाद बात बारी आती है दो चीजों की बच्चों, Admission Process की और लिस्ट ऑफ कोर्सेज की। तो Admission Process बड़ा सिंपल है। सबसे पहले आप जानते होंगे कि जब आप CUET का एग्जाम दिए थे ना, उससे पहले आपने CUET का फॉर्म फिल किया होगा। फॉर्म फिल करते समय आपको यूनिवर्सिटीज को टिक करने का ऑप्शन आता होगा। तो आपने अगर bhu को टिक किया होगा तो आपको Admission Process में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। हालांकि जो बच्चे नहीं टिक करते हैं, रजिस्ट्रेशन ओपन होने के बाद, अभी जब रिजल्ट आएगा उसके बाद रजिस्ट्रेशन पोर्टल ओपन होगा bhu का, तो उसमें आपको bhu को टिक करने का ऑप्शन हो सकता है मिल जाए, दे दिया जाता है। जो बच्चे नहीं टिक किए होते हैं फॉर्म भरते समय उनको दोबारा मौका मिल जाता है। तो और जिन बच्चों ने टिक कर दिया उनको दोबारा नहीं करना, बाकी जिन्होंने नहीं टिक किया है वो सबसे पहले bhu को टिक करेंगे। उसके बाद रजिस्ट्रेशन पूरी तरीके से कंप्लीट करेंगे। आपका जो स्कोर आया है उस स्कोर के आधार पर आप Course को प्रेफरेंस के तौर पे भरेंगे। आपके स्कोर से अगर उस Course का जो स्कोर जो आया है आपका CUET स्कोर कार्ड में, उससे अगर वो Course और वो कॉलेज मैच करता है काउंसलिंग प्रोसेस के अंतर्गत, तो आपको वो Course और वो कॉलेज अलॉट कर दिया जाएगा। वहां जाके आप अपना Admission Process कंप्लीट कर सकते हैं। अब बात आती है कि लिस्ट ऑफ कोर्सेज क्या है, कौन कौन से Course हम bhu से कर सकते हैं और उनकी एलिजिबिलिटी क्या है। हर Course की आपने सर कहा एलिजिबिलिटी अलग अलग है, तो बिल्कुल ये है bhu की ऑफिशियल वेबसाइट bhuonline.in। नीचे की तरफ मुन्ना आओगे ना तो यहां पे देखो, नीचे की तरफ आओगे तो यहां लिखा है अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम UET 2024 और UET इंफॉर्मेशन बुलेटिन 2024 दिया है। जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे यहां पे एक पीडीएफ आपके मोबाइल में खुल के आ जाएगा bhu की। और नीचे की तरफ आप आओगे ना तो Admission Process 2024 के बारे में लगभग लगभग सारी जानकारी यहाँ पे दी गई है। 28 पेज का ये पूरा का पूरा पीडीएफ है और इस पीडीएफ के माध्यम से लगभग हर वो चीज आप जान पाएंगे जो आपके लिए जरूरी है। ठीक है, जैसे यहाँ पे आप कंटेंट देख सकते हैं कि कौन से पेज में कौन सा कंटेंट आपको मिलेगा। जैसे अगर आपको एलिजिबिलिटी चाहिए, सेक्शन वन में Banaras Hindu University at a glance, इसको अगर आप देखना चाहते हैं तो तीन से पांच पेज नंबर में आपको मिल जाएगा। इसके अलावा CUET summary of UG courses taught in university, कौन कौन से कोर्सेज कर uh, इस यूनिवर्सिटी में होंगे, छह से दस पेज में मिल जाएगा। इसके अलावा faculty of arts, faculty of commerce, faculty of programme arts, faculty of law, अलग अलग चीजों का अलग अलग पेज डिटेल्स दिया गया है। इसके अलावा details of examination and inter से रैंकिंग अगर आप देखना चाहते हैं तो वहां पे हर एक पेज डिटेल देख सकते हैं। तो नीचे हम आते हैं, एक एक करके देखते हैं। यहाँ पे किसने स्थापना की थी bhu की, इसके बारे में पूरी चीजें बताई गई हैं। हम नीचे चलते रहते हैं ताकि हमारे काम की इंफॉर्मेशन जो है वो हम देख पाए फटाफट। ठीक है, तो ये देखिए यहां पे अगर आप आएंगे ना तो रेड कलर में आपको दिखाई दे रहा होगा कि all UG courses will be eight semester, मतलब लगभग जितने भी यूजी कोर्सेज हैं ना, जितने भी, उन सभी की जो सेमेस्टर वाइज ड्यूरेशन है वो एट सेमेस्टर में डिवाइड किया गया है। एट सेमेस्टर मतलब एक साल में दो सेमेस्टर होता है, तो चार साल में आठ सेमेस्टर, यानी जितने ऑल यूजी कोर्सेज हैं ना वो सभी कितने साल के होंगे, वो सभी फोर ईयर के होंगे। आप यहां पे देख सकते हैं फोर ईयर के होंगे, है ना।
कुछ ऐसे एक दो कोर्सेज हैं जो फाइव ईयर के हो सकते हैं या थ्री ईयर के हो सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे bachelor in vocational course will be six semester, जो बैचलर इन वोकेशनल कोर्सेज है वो सिक्स सेमेस्टर का ही होगा, यानी थ्री ईयर का ही होगा। इसके अलावा कुछ और भी कोर्सेज हैं जो फाइव ईयर के होंगे। इन दोनों को छोड़ के बाकी सभी कोर्सेज फोर ईयर के होंगे, जैसा कि यहाँ यहाँ पे नोटिस के तौर पे आपको बताया गया है। नीचे की तरफ आप अगर आप आएंगे तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें बताई जा रही हैं। इसमें बड़ा ही सिंपल सा है कि ये जो तीनों कॉलेज हैं, faculty in main campus Banaras Hindu University, महिला महाविद्यालय in main campus BHU, Rajiv Gandhi south campus यहाँ पे मिर्जापुर ये दिखाई दे रहा है। ये तीनों जो है इनमें पहला जो है वो मेल फीमेल दोनों के लिए है, दूसरा ओनली फीमेल्स के लिए है और तीसरा कॉलेज मेल और फीमेल दोनों के लिए है। इनको शॉर्ट फॉर्म में हम इस तरीके से दिखाएंगे। तो ये जो तीनों कॉलेज हैं ये मेन कैंपस के तौर पे हैं और ये जो लास्ट के चार कॉलेज हैं ये एफिलिएटेड हैं bhu से, ठीक है। तो आप इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं, नीचे और भी चीजें दी गई हैं। हमें कुछ और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जानना है तो आइए हम यहाँ पे जान सकते हैं। यहाँ पे आपको दिया गया है समरी डिटेल्स ऑफ Course, हर एक Course की समरी डिटेल्स दी गई है। जैसे फैकल्टी ऑफ आर्ट्स के बारे में अगर आप देखें तो बीए ऑनर्स अगर आप करना चाहते हैं, बीए ऑनर्स करना चाहते हैं तो यहाँ पे कॉलेजों की लिस्ट शॉर्ट फॉर्म में दी गई है, ठीक है। इसके अलावा इसका जो है वो पूरा का पूरा डिटेल यहाँ पे सीट और पेड सीट की फीस वगैरह सब लेके यहाँ पे पूरी चीजें दी गई हैं। इसके अलावा अगर आप नीचे की तरफ आएंगे, कॉमर्स, फैकल्टी ऑफ कॉमर्स के बारे में लगभग सारी चीजें आपको बताई गई हैं। नीचे की तरफ अगर आप आते हैं तो और मैं कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन बताता हूं। ये पीडीएफ आपको bhu के ऑफिशियल वेबसाइट पे मिलेगा, जिससे आप पूरी चीजें बढ़िया से देख सकते हैं। अब अगर आप बात करते हैं Eligibility Criteria की, जो सबसे इंपॉर्टेंट था कि Course वाइज हमें सर Eligibility Criteria कहां से पता चलेगा, तो देखिए यहाँ पे पेज नंबर जो 11 है ना, यहाँ पे आपको ये चीज पूरी तरीके से पता चलेंगी और बढ़िया तरीके से आप हर एक चीज को देख पाएंगे और इसकी एलिजिबिलिटी को समझ पाएंगे। जैसे अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे कोर्सेज और बहुत सारे जो है वो Eligibility Criteria यहाँ पे दिया गया है। जैसे बीए ऑनर्स के दिया गया है, आप यहाँ पे किस किस कॉलेज से बीए ऑनर्स कर सकते हैं, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, जैसे ten plus two equivalent exam इसका पास होना चाहिए, मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स से, है ना। एज आपका जो है वो 22 साल से अधिक, not more than 22 years on first July 2024। तो ये चीज पूरी की पूरी चीज दी गई है। इसके अलावा अगर आप नीचे की तरफ चलेंगे, वोकेशनल Course वगैरह सब डिटेल्स आपको पूरा दिया गया है, है ना। यहाँ पे अगर नीचे चलेंगे तो और भी बहुत सारी चीजें हर एक Course वाइज दिया गया है। जैसे देखिए यहाँ बैचलर ऑफ वो वोकेशन करना चाहते हैं मॉडर्न ऑफिस मैनेजमेंट से, तो आप देख सकते हैं पूरी की पूरी एलिजिबिलिटी और लगभग लगभग सारा प्रोसेस यहाँ पे दिया गया है। इसी तरीके से हर एक कोर्सेज की अलग अलग एलिजिबिलिटी, मैंने कहा था ना कि Course वाइज भी एलिजिबिलिटी होती है, तो जो भी आप Course करना चाहते हैं उस Course से संबंधित एलिजिबिलिटी आपको पूरी की पूरी यहाँ पे दी गई है। ठीक है, नीचे की तरफ आप आएंगे तो आपको यहाँ पे पूरी चीज़ें दिखेंगी। ये देखिए फैकल्टी ऑफ लॉ अगर आप करना चाहते हैं तो पाँच साल का ये Course है, दस सेमेस्टर हैं इसमें, और आप यहाँ पे देख सकते हैं बी एल एल बी है जो प्रोफेशनल सा Course है, और इसके बारे में एलिजिबिलिटी क्या है ये पूरी नीचे दी गई है। पॉज करके वीडियो पढ़ सकते हैं या वो पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और अच्छे तरीके से उसको पढ़ सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप देखिए विजुअल आर्ट्स अगर आप करना चाहते हैं तो पूरी की पूरी Course की लिस्ट है और यहाँ पे एलिजिबिलिटी है। इसी तरीके से नीचे आएंगे तो जितनी भी कोर्सेज की लिस्ट हैं वो सभी आपको यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएंगी। ठीक है, और वहां से आप पूरी की पूरी चीज़ों को देख सकते हैं। ठीक है जी, अब यहाँ पे देखिए हर एक चीज का detail of examination, details of examination. ठीक है, अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर आप आर्ट्स से हैं, ठीक है, बीए आर्ट्स से करना चाहते हैं Course, तो इसके लिए जो आप देख सकते हैं लैंग्वेज में कोई भी एक लैंग्वेज आपको देना पड़ेगा, इंग्लिश या हिंदी, और जनरल टेस्ट। ये दो अगर सब्जेक्ट का एग्जाम आपने CUET में दिया है तो आप bhu से बीए इन आर्ट्स कर सकते हैं। इसके अलावा इसी तरीके से अलग अलग कोर्सेज की अलग अलग एलिजिबिलिटी सामने आपको प्रदर्शित हुई दिखाई दे रही है। बीकॉम करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं कि सब्जेक्ट टेस्ट में अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज और जनरल टेस्ट आपका होना चाहिए। कोई भी दो डोमेन और एक जनरल टेस्ट आपका काम चल जाएगा। इसी तरीके से हर एक बीएससी एग्रीकल्चर के लिए यहाँ पे दिया गया है एलिजिबिलिटी, है ना। बीटेक इन फूड टेक्नोलॉजी का यहाँ दिया गया है। बीएससी मैथमेटिक्स ग्रुप के लिए यहाँ पे दिया गया है कि अगर आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स है तो आप बीएससी इन मैथमेटिक्स कर सकते हैं इस Course को। इस तरीके से हर एक इंफॉर्मेशन bhu के ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिल जाएगी और सिर्फ आपको गूगल में सर्च करना है B H U online dot in, official website पे चले जाना है। अंडर ग्रेजुएशन का Course के नीचे बुलेटिन दिया गया है यूईटी का, उस बुलेटिन पे क्लिक करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और वहां से जाके हर एक डिटेल जानकारी को खुद से पढ़ सकते हैं और अपने लिए हर वो चीज आसान कर सकते हैं जो अभी आपको मुश्किल लग रही है। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों तक शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all बच्चों, टेक केयर, जय हिंद। और एक और चीज, जो बच्चे ऐसे हैं जो ड्रॉप लेना चाहते हैं और उनकी पढ़ाई अच्छे से नहीं हो पा रही है ना, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि अड्डा 24/7 हिंदी मीडियम में भी आपकी CUET की तैयारी करा रहा है, तो आपको अड्डा 24/7 का ऐप इंस्टॉल कर लेना है, ऑल कोर्सेज पे क्लिक कर देना है, यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम पे क्लिक कर देना है, CUET Hindi medium, Hindi medium से अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो हिंदी मीडियम पे क्लिक करना है, साइंस इन हिंदी पे क्लिक करेंगे, महापैक पे आ जाएंगे, बाय now पे क्लिक करेंगे और देखिए कैसे डिस्काउंट मिलेगा। ये रिमूव कर दीजिए और यहाँ पे कोड यूज करिए वाई सेवन सिक्स फाइव। ये देखिए ये कोड यूज करना है वाई सात सौ पैंसठ, और जैसे ही आप अप्लाई करेंगे लगभग 1400 का डिस्काउंट मिल गया। अड़सठ सौ पैंतीस रुपए में आपको पूरा महापैक मिल जाएगा, जिसमें सारे बैचेस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। सिर्फ एक बार फीस पेमेंट करना है और CUET 2025 के एग्जाम तक हमारे साथ आप तैयारी कर पाएंगे हिंदी मीडियम में। तो ये रहा पूरा का पूरा डिटेल वीडियो BHU के ऊपर। और जितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो ड्रॉप लेना चाहते हैं या जो नए सिरे से अपनी CUET 2025 की तैयारी करना चाहते हैं, वो इससे ज़रूर जुड़ेंगे। कोई दिक्कत आ रही है तो आप इस पर मुझसे संपर्क कर सकते हैं। Course लेने में अगर कोई दिक्कत आ रही है तो आप इस पर संपर्क कर सकते हैं। ठीक है बेटा, थैंक यू सो मच, जय हिंद।